हेलो फ्रेंड्स, किसी भी प्लांट की ग्रोथ के लिए अच्छी मिट्टी का होना बहुत ज़रूरी होता है। जब भी आप अपराजिता का प्लांट लगाएँ तो उसकी मिट्टी में रेत, कोकोपीट, पीट और कंपोस्ट कोई भी ज़रूर मिक्स करें। इस प्लांट को वास्तु के अनुसार भी ज़रूरी माना जाता है, जिससे लोग अपने घरों में लगाते हैं। कई बार इसमें फूल नहीं आते हैं तो ऐसा क्या डालें जिससे प्लांट में खूब फूल आएँ। कुछ ऐसी खाद और फर्टिलाइज़र के बारे में जानेंगे जिसे आप किसी भी फूल के पौधे में डालेंगे तो पौधा फूलों से भर जाएगा। तो पहली खाद है वर्मी कंपोस्ट और केले के छिलकों का पाउडर को मिक्स कर लें। इस तरह से खाद तैयार हो जाएगी। दो मुट्ठी प्लांट में डालें। और दूसरी खाद है पानी में एक टुकड़ा सरसों खली, एक चम्मच चाय की पत्ती, एक दो टुकड़े संतरे या नींबू के छिलकों के डाल दें और एक से दो दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इस तरह से फर्टिलाइज़र तैयार हो जाएगा। इसमें थोड़ा पानी मिक्स करके प्लांट में डालें। अपराजिता में अच्छे फूल आने लगेंगे। 15 से 20 दिन में इसको डाल सकते हैं। इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल आप किसी भी फूल के प्लांट में कर सकते हैं। इससे आपको प्लांट में काफ़ी ग्रोथ और ढेरों फूल देखने को मिलेंगे। Thanks for watching.